बिग बॉस सीजन 14 की ट्रॉफी जीती है Rubina Dilaik ने और इस जीत का जश्न वो अपने घर पर सेलिब्रेट करती रहती हैं। Rubina Dilaik जो कि अपनी फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम को वो स्पेंड कर रही हैं। लेकिन अब बात करते हैं Rubina Dilaik के प्रोजेक्ट्स के बारे में। आखिरकार कौन सा वो टीवी शो करेंगी, कौन सा वो म्यूजिक वीडियो करेंगी। आपको ये बता दें कि एक इंटरव्यू में Rubina Dilaik ने, हालांकि उन्होंने जीतने के बाद बहुत सारे उनके पास इंटरव्यू उन्होंने दिए हैं, कई सारे चैनल्स को उन्होंने इंटरव्यू दिए हैं, लेकिन कुछ ऐसे स्पेसिफिक इंटरव्यूज में उन्होंने इस बात का खुलासा किया है कि वो उनके पास अब कई टीवी शोज और कई म्यूजिक वीडियोस के ऑफर उनके पास आ रहे हैं, लेकिन अभी वो इन सबको काफ़ी स्लो ले रही हैं। मतलब अभी वो क्वालिटी टाइम स्पेंड करना चाहती हैं और अब अब इन सब ऑफर के बारे में वो सोचेंगी। और आपको ये भी बता दें कि उनके जो हस्बैंड abhinavshukla, जिनसे उन्होंने भी एक इंटरव्यू में खुलासा किया था कि बहुत जल्द abhinavshukla जो कि Rubina Dilaik यानी हस्बैंड और वाइफ का एक रोमांटिक म्यूजिक वीडियो जो कि जल्द ही आने वाला है और इसको लेकर अनाउंसमेंट भी होने वाली है। लेकिन एक बड़ी खबर जो कि सामने आ चुकी है, बात करें Rubina Dilaik जिनका एक नया म्यूजिक वीडियो आ सकता है और वो भी बिग बॉस 13 के कंटेस्टेंट के साथ, जो कि बिग बॉस सीजन 14 में भी दिखे थे। जी हाँ, आखिरकार कौन से हैं वो कंटेस्टेंट और किसके साथ Rubina Dilaik का ये म्यूजिक वीडियो आएगा। आपको ये बता दें कि सोशल मीडिया पर अब जो खबरें आ चुकी हैं जिसमें ये है कि abhinavshukla से पहले एक म्यूजिक वीडियो जिसका शूट होने वाला है Rubina Dilaik का PARAS CHHABRA के साथ। जी हाँ, और इसकी शूटिंग कल से ही शुरू हो जाएगी और मोहाली में इस गाने की शूटिंग होगी, इस, इस वीडियो की शूटिंग होगी, जिसके चलते PARAS CHHABRA जो कि ऑलरेडी शूट लोकेशन पर यानी मोहाली में वो पहुंच चुके हैं और अब Rubina Dilaik जो कि कल वहां पर लैंड करेंगी, कल वहां पर जाएंगी। जी हाँ, आपको ये बता दें कि ये खबरें काफी ज्यादा आग की तरह फैल चुकी है सोशल मीडिया पर कि Rubina Dilaik और PARAS CHHABRA का एक जबरदस्त म्यूजिक वीडियो आने वाला है। आपको ये भी बता दें कि PARAS CHHABRA जो कि Rubina Dilaik के बहुत बड़े फैन हैं, PARAS CHHABRA जो कि सीजन 14 में एज अ देवलीना भट्टाचार्जी के कनेक्शन बनकर आए थे, क्योंकि देवलीना भट्टाचार्जी खुद वो प्रॉक्सी बनकर आई थी एजाज खान की और उन्होंने एजाज खान को रिप्रेजेंट किया था, यानी, अ, देवलीना भट्टाचार्जी के कनेक्शन बनकर आए थे PARAS CHHABRA। और PARAS CHHABRA ने इस बात को क्लियर कट बोला था कि वो Rubina Dilaik के बहुत बड़े फैन हैं और वो चाहते हैं कि Rubina Dilaik ही सीजन 14 की ट्रॉफी को जीते और वो श्योर थे कि Rubina Dilaik ही विनर है सीजन 14 की। और इसके बाद Rubina Dilaik की वो काफ़ी ज़्यादा प्रेस करते हैं और उन्होंने Rubina Dilaik की गेम को काफ़ी अच्छा भी बोला था। और इन्हीं सब के चलते अब जो खबर ये आ चुकी है जिसमें अगर ये खबर सही है तो Rubina Dilaik और PARAS CHHABRA जो कि कल से अपने वीडियो का शूट कर लेंगे। सो, बने रहें चैनल के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन को दबाएं ताकि सबसे पहले अपडेट मैं आपको अपने चैनल पर दे दूं कि आखिरकार इनका जो म्यूजिक वीडियो है जो कि कल शूट होना है तो उसकी कुछ लोकेशंस और कुछ, अ, वायरल कुछ वीडियोस जो कि मैं आपको अपने चैनल पर दिखा सकूं।